आज में आप लोगों को इस सेशन में भक्ति आंदोलन तथ साथ ही भक्ति आंदोलन के महान धर्म सुधारकों के बारे में बताऊंगी। चलिए बिना किसी देरी के साथ इस सेशन को सुरू करते हैं। मजदी काल में भक्ती आंदोलन प्रारम हुई थी चठी सताबदी में भक्ती आंदोलन की शुरुवात तमिल छेत्र से हुई जोकी करनाटक से महाराष्ट तक फैली हुई थी भक्ती आंदोलन का विकास 12 अलवर 29 संतों और 63 नैनार संतों ने किया था नैनार और वेसनव अलवर जैनियों और बोध्धों के आपरिग्रह को अस्विकार कर इस्वर की प्राप्ती व्यक्तिगत भक्ती को ही मुक्ती का मार्ग बताते थे भक्ती की धारना का अर्थ एक इस्वर के परति सच्ची निश्ठा है भक्ती पंथ ने उपासना की वीधियों के रूप में कर्म कांडों तथा यग्यों का परित्याग किया तथा संतों ने जन साधारन की छेत्रिये भसाओं जैसे की हिंदी, मराथी, बंगाली और गुजराती में अपने उपदेश दिये जिससे इन भसाओं का विकास हुआ भक्ती आंदोलन समतावादी आंदोलन था जिसने जाती या धर्म पर आधारित भेद भाव का पुर्नता से निशेद किया भक्ती आंदोलन के मुल सिधांत सूफी संतों की सिछाओं से मिलते जुलते थे भक्ति आंदोलन को दच्छिन भारत से उत्तर भारत में रामानंद के द्वारा लाया गया था रामानंद की सिच्छा से भक्ति आंदोलन दो संपरदायों में विभक्त हो गया फर्स्ट है सगुन जो कि पुनर जनम में विश्वा सकता था और सकेंड है निर्गुन जो की भगवान की निराकार रूप को मानता था सगुन संपर्दाई के सबसे परसिद्ध कवी तूलसी दास और नाभा दास राम भक थे वल्लबाचारी चेत्त अन्ये सूर्दास और मीराबाई क्रिश्न भक थे निर्गुन संपर्दाई के सबसे परसिद्ध परति निधी थे कवीर जिने भावी उत्तर भारतिय पंथो का अध्यात्मिक गुरु माना गया है भक्ती आंदोलन के संद कुछ इस परकार है फर्स्ट है रामा नुजाचारी जो की ग्यारहवी सतावदी में थे इन्होंने राम को अपना आराध्यमाना इनका जन्म 1070 इस्वी में मदरास के निकट पेरुंबर नामक स्थान में हुआ था रामा नुजा ने वेदान्त में परसिच्छन अपने गुरु कांची पुरम के यादो परकास से प्राप्त किया था तत पस्चात इनकी मिर्त्यू 1137 इस्वी में हो गई थी सेकेंड है रामानंद रामानंद का जन 1299 इस्वी में पर्याग में हुआ था इनकी सिच्छा पर्याग तथा वारा नसी में हुई इन्होंने अपना संपरदाय सभी जात्यों के लिए खोल दिया था रामानोज की तरह इन्होंने भी भक्ति को मुक्स का एक मात्र साधन स्वीकार किया इन्होंने मार्यादा पुर्संतम राम एवं सीता की अराधना को समाज के समच रखा रामानंद के 12 सिस्यों में दो इस्तिरिया थी फर्स्ट थी पद्मावती और सेकेंड थी सुर्शरी इनके परमुख के सिस्य रे आस, कबीर, धन्ना, सैना, पीपा तथा सगना थे इन सिस्यों में सबसे परमुख के सिस्य कबीर जिन्हें हम कबीर दास के नाम से जानते हैं कबीर का जन 1440 इस्वे में वारा नसी में एक विद्वा ब्रामनी के गर्व से हुआ था लोग लज्जा के भई से अपने नवजात सिस्यों कबीर को वारा नसी में लहरतार के पास एक तलाब के समीप छोड़ दिया वहां से जुलहा नेरू नामक एक व्यक्ति ने अपनी पत्नी नीमा के साथ मिलकर इस नवजात सिस्यों को अपने घर ले आए इस बालक का नाम इन्होंने ही कबीर रखा था और बाद में एक महान धर्म सुधारक के रूप में कबीर स्वामे वेख्यात हुए इन्होंने जाती पर था धर्मिक कर्म कांड बाय आडंबर मुर्ती पूजा जब तब अवतारवाद यादी पर घोर विरोध करते हुए एक एस्वरवाद में आस्था व्यक्त की एम निराकार ब्रह्मा की उपासना को महत्व दिया निर्गुन भक्ती धारा से जुड़े कबीर ऐसे पर्थम भक्त थे जिन्होंने संत होने के बाद भी पुर्णता गिरस्त जीवन का निर्वाह किया इनके अन्याई कबीर पंथी कहलाए कबीर के उपदेश सब्द सीखो के आदी ग्रंथ में संग्रहित हैं कबीर की वानी का संग्रह बीजक नाम से परसिद्ध है बीजक में तीन भाग हैं फर्स्ट है रेमेनी सेकेंड है सबद तथा लाष्ट थर्ड है साखी उनकी भासा को मद्दू कड़ी कहा गया है इसमें बज्र भासा अवधी यम राजस्थाने भासा के सब्द पाये जाते हैं कबीर दास की मिर्थ्यू 1510 इस्वी में हुई थी कबीर दास सिकंदर लोदी के समकालिन थे कबीर दास के समय में ही एक महान धर्म परवर्टक के रूप में गुरु नानक का उदय हुआ गुरु नानक का जन्व 1469 इस्वी में आविभाजित पंजाब यानि कि उस समय जब पंजाब का विभाजन नहीं हुआ था तब रावी नदी के तट पर इस्थित तलवंडी नामक ग्राम में उनका जन्म हुआ जो अब ननकाना साहिब के नाम से परचली थे उनकी माता का नाम त्रिप्ता देवी तथा पिता का नाम कालूराम था बटाला के मुलराज खत्री की पुत्री सुल्चनी से उनका विवा हुआ जिससे उन्हें दो पुत्र हुए उन्होंने देश का पांच बार चक्कर लगाया था जिसे उदासिस कहा जाता है उन्होंने कितनों के माध्यम से उपदेश दिये विकाई ये रचना करते थे और बरार की संगीत के साथ गाया करते थे अपने जीवन के अंतिम समय में उन्होंने रावी नदी के किनारे करतारपूर में अपना डेहरा या मठ स्थापित किया अपने जीवन काल में है उन्होंने अध्यात्मिक अधार पर अपने पुत्रों की जगा अपने सिस्थिय भाई लहना जिने हम अंगल स्वामी के नाम से जानते हैं उनको अपना उत्राधिकारे न्युक्ति किया इनकी मिर्थ्यू 1538 इस्वी में करतारपूर में हुई राजापूर गाउं में 1532 इस्वी में हुआ था इन्होंने रामचरित्र मानस की रचना की इनकी मिर्थ्यू 1623 इस्वी में हो गई थी तुल्सिदास मुगल सासक अकबर एवं मेवाड के सासक राना परताप के समकालिन थे कबीर दास के समय में ही एक महान धार्मिक नाय का मीरावाई का भी जन्म हुआ मीरावाई का जन्म 1498 इस्वी में मेरता जीले के चोकारिक राम में हुआ था इनके पिता का नाम रत्न सिंग राठोर था इनका विवाव 1516 इस्वी में राना सांगा के बड़े पुत्र युवराज भोज राज से हुआ था अपने पती के मिर्तिव के उपरांती ये पुर्नता धर्म परायन जीवन वेतित करने लगी इन्होंने क्रिश्न की उपासना प्रेमी एवं पती के रूप में किया इनके भक्ति गीत मुख्यता बज्र भासा और आंसिक रूप से राजस्थाने में लिखे गए हैं तथा इनकी कुछ कविताएं राजस्थाने में भी हैं इनकी मिर्तिव 1546 में हो गई थी मीरावाई के समय में ही रेदास का भी उदे हुआ यह जाती से चमार थे और बनारस के रहने वाले थे यह रामानंद के 12 इस्थियों में से एक थे इनके पिता का नाम रगु तथा माता का गुर मुनिया था यह जूता बनाकर जिवि को उपारजन करते थे इन्होंने राम दासी संपरदाई की अस्थापना की इसी के साथ भक्ति आंदोलन की समापती हो गई इसके साथ ही यह सेशन समापत होता है अगर आप लोगों को ऐसे ही और भी सेशन देखने है तो मेरे चैनल इस्टोरीकल इस्टोरी को सब्सक्राइब करें और बेल आइकोन को प्रेस करना ना भूलें तभी आप लोगों को मेरे सेशन के नोटिफिकेशन मिलेंगे